हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। फ्रेंड्स, आज की हमारी ये video washing machine repairing course की 45वें दिन की वीडियो है और आज के दिन हम ये जानने वाले हैं कि Videocon के top load fully automatic washing machine में कौन-कौन सा एरर कोड आता है और आप उसको कैसे ठीक कर पाएंगे। हमारे साथ वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, आपको हर एक बात समझ में आने वाला है। यदि आपको कोई ऐसी बात हो जो न समझ में आए तो नीचे कमेंट बॉक्स में अपना सवाल पूछ सकते हैं। यहाँ पर लिखा गया है top load fully automatic washing machine में आने वाले सभी प्रकार के एरर कोड के बारे में सीखें और नीचे हमने लिखा है Videocon, मतलब ये कंपनी का नाम है Videocon की top load fully automatic, automatic washing machine में ये तीन टाइप से एरर कोड आते हैं और उसमें सबसे पहला है E2 error code। मतलब E2 यदि एरर कोड आएगा तो समझ लीजिएगा कि प्रेशर स्विच से प्रॉब्लम है। प्रेशर स्विच से प्रॉब्लम का मतलब E2 error code के आने के बाद आप प्रेशर स्विच को चेक कर सकते हैं। प्रेशर स्विच को चेक करने के लिए इसमें से तीन टर्मिनल बना होता है। आप कंटिन्यूटी मीटर का एक तार इसके बीच वाले पर रखिएगा और साइड साइड में लगा करके कंटिन्यूटी चेक टेस्ट कर लीजिएगा कि प्रेशर स्विच से कंटिन्यूटी मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है या फिर रेजिस्टेंस मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। यदि ऐसा हो रहा है तो समझिए हमारा प्रेशर स्विच सही है और फिर भी आपका E2 error code आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपका प्रेशर स्विच के पास जो पीसीबी से लाइट आ रही है, जो ढाई वोल्टेज एक तरफ आता है और ढाई वोल्टेज दूसरे तरफ आता है, ये वोल्टेज नहीं आ पा रहा होगा या फिर किसी एक साइड आ रहा होगा। तो ऐसे में भी आप इसको चेक कर सकते हैं। कैसे चेक करेंगे तो पीसीबी से जो प्रेशर स्विच के लिए तीन वायर आते हैं, तीनों वायरों में से जो कंटिन्यूटी मीटर का रहेगा उसको कंटिन्यूटी पर नहीं वोल्टेज में सेट करना है, डीसी वोल्टेज में सेट कीजिए और उसके एक प्रोब को बीच वाले पर रखिए और दूसरे वाले को इसके इस साइड रखेंगे तो ढाई वोल्टेज के आसपास दिखाना चाहिए और दूसरे साइड भी रखेंगे तो उतना ही वोल्टेज आना चाहिए। यदि पीसीबी से ये वोल्टेज आ रहा है तो समझिए पीसीबी सही है, यदि वोल्टेज नहीं आ रहा है तो पीसीबी यहाँ पर खराब मानी जाती है। यदि मान लेते हैं वोल्टेज आ रहा है, आपका प्रेशर स्विच भी सही है, तो तीसरा एक ऑप्शन होता है वो भी खराब हो सकता है, वो है एयर पाइप। जो प्रेशर स्विच से आउटडोर मतलब आउटर ड्रम पर जो एयर डोम सील बना होता है, जहां से पाइप लगा करके प्रेशर स्विच के पास पहुंचाई जाती है, वो पाइप कहीं से फट गई होगी या फिर चूहों ने उसको काट दिया होगा। तो ऐसी स्थिति में आप पाइप को भी एक बार चेक कर सकते हैं। यदि आप इन तीनों चेकिंगों को कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं आपको जरूर समस्या मिल जाएगा और उसको आप ठीक कर दीजिए। आपका जो Videocon की washing machine है E2 error code उसमें से गायब हो जाएगा और आपकी मशीन फिर से सही तरीके से काम करने लग जाएगी। उसके बाद अगले नंबर पर है PR या E5। यदि ये दोनों error code आते हैं तो दोनों का एक ही मतलब होता है, डोर स्विच का प्रॉब्लम है। डोर स्विच का मतलब ये है कि जो ढक्कन हम लोग खोलते हैं तो <clears throat> ढक्कन को खोलने के बाद या बंद करने के बाद वो जो जिस तरीके से मशीन को काम करना चाहिए वैसे नहीं कर पा रहा है। मतलब या फिर आप ढक्कन खोल के रखे हैं तो, तो भी ये प्रॉब्लम आ सकता है, आपका पी आर आएगा या फिर E5 आएगा। यदि आपने ढक्कन बंद कर दिया तो स्विच हो सकता है कि उसके जो कंटेक्ट पॉइंट है आपस में नहीं सट पा रहे होंगे, तो यहाँ पर भी आपका ये पी आर या E5 error code आएगा। यदि आपका ढक्कन भी बंद है और स्विच का कंटेक्ट पॉइंट भी सही है तो तार की प्रॉब्लम हो सकती है। जो डोर स्विच के पास वायर गए होते हैं उन वायरों का प्रॉब्लम हो सकता है, वायर कहीं से कटा होगा। तो इन सभी चीज़ों को चेक कर लीजिएगा। आपका जो washing machine है कहीं ना कहीं आपको इन तीनों में से कोई समस्या मिल जाएगी, आप उसका समाधान कर दीजिए, ये error code मशीन से निकल के गायब हो जाएगा और हमारी मशीन जो है फिर से काम करने लग जाएगी। तो ये वीडियो बहुत छोटा था, इसमें और भी मैंने error code को ढूंढने का कोशिश किया, लेकिन ये वीडियो में मैं बहुत कोशिश किया, गूगल पर सर्च किया और भी जगहों पर इसको देखा, लेकिन ये और इससे ज़्यादा error code हमको नहीं मिला है। यदि आपको और भी error code मिलते हैं तो आप इसके बारे में बताइएगा, हम उसके बारे में भी कोशिश करेंगे कि वीडियो को बनाया जा सके। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।